साथियों, कर्मचारियों की पाँच बड़ी खबरें। पूरी व लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए इस वीडियो में आप अंत तक बने रहें। तो पहली खबर की ओर चलते हैं। मीटिंग में मुख्यमंत्री को गोली मारो कहने वाला शिक्षक सस्पेंड। विशेष खबर भोपाल से। मध्य प्रदेश के धार ज़िले में शिक्षकों की एक मीटिंग के दौरान मुख्यमंत्री को गोली मारो कहने वाला शिक्षक गोविंद अलावा को सस्पेंड कर दिया गया है। बताया गया कि आपत्तिजनक बयान देते समय नशे में धूत था। उसने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के प्रति कई अपशब्द कहे। दिनांक 20 जुलाई 2021 को एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें एक शिक्षक सीएम शिवराज सिंह चौहान के प्रति आपत्तिजनक शब्द कहते हुए सुना जा रहा था। विभागीय स्तर पर छानबीन करने पर पता चला कि यह वीडियो कुक्सी के कन्या विद्यालय के सभागृह में जन शिक्षा केंद्र कुक्सी के शिक्षकों की शासकीय कार्यों की समीक्षा बैठक का था। वायरल हुए वीडियो में बीआरसी शिक्षक, जन शिक्षक और समस्त संकुल के शिक्षक शिक्षिकाएँ उपस्थित थी। इसी ऑफिशियल मीटिंग के दौरान रोजा गाँव के माध्यमिक स्कूल के पदस्थ शिक्षक गोविंद अलावा ने गुस्से में कहा कि स्कूल क्यों नहीं खोले जा रहे हैं, बच्चे बिगड़ते जा रहे हैं, मुख्यमंत्री को गोली मारो। उनके लिए अपशब्दों का प्रयोग किया गया। इस मीटिंग में मौजूद किसी अन्य शिक्षक ने पूरा वीडियो बना लिया था, जो बाद में वायरल हुआ। जिला कलेक्टर आलोक कुमार सिंह के निर्देश पर सहायक आयुक्त ब्रजेश चंद्र पांडे ने शिक्षक गोविंद अलावा को निलंबित करते हुए बताया कि यह कृत्य मध्य प्रदेश सिविल सेवा आचरण नियम उन्नीस सौ पैंसठ के नियम तीन के प्रतिकूल होकर कदाचरण की श्रेणी में आता है। अगली बड़ी खबर, मध्य प्रदेश के तिरयालीस कर्मचारी संगठन हड़ताल की तैयारी में। विशेष खबर भोपाल से है। केंद्रीय कर्मचारियों के समान डीआई इंक्रीमेंट और प्रमोशन के लिए सभी सक्रिय कर्मचारी संगठन लामबंद हो गए। अधिकारी कर्मचारी संयुक्त मोर्चा बना लिया गया है और चरणबद्ध आंदोलन शुरू हो चुका है। तय किया गया कि यदि सरकार ने मांग नहीं मानी तो तिरयालीस कर्मचारी संगठन 30 जुलाई से एक साथ हड़ताल पर चले जाएँगे। मध्य प्रदेश अधिकारी कर्मचारी संयुक्त मोर्चा के बैनर तले प्रदेश भर में कर्मचारियों के करीबन तिरयालीस संगठन चरणबद्ध तरीके से आंदोलन कर रहे हैं। हाल ही में उन्होंने जिला स्तर पर कलेक्टर को ज्ञापन सौंपे थे, जबकि शनिवार को दूसरे चरण में प्रदेश भर में मंत्री, सांसद व विधायकों को ज्ञापन सौंपे गए। ज्ञापन में संयुक्त मोर्चा के पदाधिकारियों ने मांगों का जल्द निराकरण करने की बात कही।
दोस्तों, जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका लाइक करना और सब्सक्राइब करना ही हमारी मेहनत का फल है।
कर्मचारी नेताओं ने 29 जुलाई से प्रदेश भर के कर्मचारियों द्वारा सामूहिक अवकाश पर जाने और ऑफिसों में लॉकडाउन की स्थिति बनाने का ऐलान किया है। कर्मचारी संगठनों के अनुसार यदि सरकार मांगों का निराकरण नहीं करती है तो 30 जुलाई से कर्मचारी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले जाएँगे। मध्य प्रदेश के शासकीय कर्मचारियों की मांगे ये है 1 जुलाई 2020 एवं 1 जुलाई 2021 की वेतन वृद्धि का लाभ तत्काल दिया जाए। पाँच फ़ीसदी महँगाई भत्ता जो सरकार ने स्थगित कर दिया था, उसका भुगतान कर्मचारियों को किया जाए। सरकारी कर्मचारियों को जल्द प्रमोशन दिया जाए। अगली बड़ी खबर, शिक्षा विभाग की ट्रांसफर नीति दोषपूर्ण, कर्मचारी संघ असंतुष्ट। विशेष खबर जबलपुर से लगी है। मध्य प्रदेश तृतीय वर्ग शासकीय कर्मचारी संघ ने जारी विज्ञप्ति में बताया कि स्कूली शिक्षा विभाग द्वारा अपने स्थानांतरण नीति को केंद्रीकृत करते हुए संपूर्ण अधिकार अपने पास सुरक्षित रखे गए, जिसके तहत ज़िले के अंदर के स्थानांतरण के साथ साथ अंतर जिला स्थानांतरण भी एक साथ करने की तैयारी चल रही है। लोक शिक्षण संचालनालय द्वारा अपने हितों की दृष्टिगत रखते हुए ऐसी नीति निर्धारित की गई है, जिससे ज़िले के अंदर स्थानांतरण हेतु इच्छुक शिक्षकों की अपेक्षा अन्य जिलों से आने वाले शिक्षकों को प्राथमिकता दी जा रही है, जबकि होना यह था कि सबसे पहले ज़िले के अंदर इच्छुक शिक्षकों को पहले अवसर प्रदान करते हुए उनके मनचाहे स्थान पर स्थानित किया जाए, तत्पश्चात रिक्त पदों पर उन्हें जिलों में आने वाले शिक्षकों को स्थानांतरण किया जाता है। ऐसा नहीं करने से ज़िले के सैकड़ों शिक्षक अपने स्वैच्छिक स्थानांतरण के हक से वंचित हो जाएँगे। संघ शिक्षकों के हित इस दोषपूर्ण स्थानांतरण का विरोध करता है। आखिरी और बड़ी खबर, इस राज्य ने कर्मचारियों पेंशनरों को दिया 28 परसेंट डीए का तोहफा। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने केंद्र सरकार की तर्ज पर राज्य के कर्मचारियों और पेंशनरों का महँगाई भत्ता 17 प्रतिशत से बढ़ाकर 28 प्रतिशत करने की घोषणा की है, जो कि 1 जुलाई से लागू होगी। बढ़ा हुआ महँगाई भत्ता 1 जनवरी 2020, 1 जुलाई 2020 और 1 जनवरी 2021 से देय महँगाई भत्ते दर भी शामिल है। महँगाई भत्ते में बढ़ोतरी से राज्य के लगभग दो दशमलव आठ पाँच लाख सरकारी कर्मचारियों और दो दशमलव छः दो लाख पेंशनरों को लाभ होगा। इससे राज्य सरकार के खजाने पर प्रति महीने लगभग 210 करोड़ रुपए का अतिरिक्त भार पड़ेगा।
दोस्तों, वीडियो के इस टॉपिक पर अपने विचार व्यक्त करना ना भूलें। जाते जाते इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए व पास वाले बेल पर प्रेस कीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। इस चैनल के अगर अदर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आपके सामने चल रहे हैं, उनको देखिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। Thank you.